गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये है एलिफेंट, हाथी, जो कि इधर इसका पिंजड़ा ये बना हुआ है, इतना बड़ा पिंजड़ा है। इस पिंजड़े में गाइस ये रहा भालू उतर रहा है पेड़ से, देख लीजिए जैसे कैसे उतर रहा है, कितना प्यार से उतर गया, देखा। गाइस ये जानवर बैठा हुआ है जो मैंने आपको दिखाया अभी, वो ये बैठा हुआ है रियल। हेलो गाइस, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं अमित कीड़ा ब्लॉग। तो दोस्तों जैसे कि आज आप लोगों को बता दूं कि आज है 11 तारीख और संडे का दिन है। तो दोपहर के 3 बज गए हैं, 3:15 हो गए हैं करीब। तो फ़िलहाल चल रहे हैं, हमारे ये राहुल भाई हैं साथ में, और चल रहे हैं दोनों लोग rani baug जो कि byculla में बने हुए हैं। और वहाँ का चिड़ियाघर बहुत अच्छा है, मतलब बहुत प्रकार के जानवर वहाँ पे मिलते हैं। तो आप लोगों को पूरा वहाँ का फुल नज़ारा दिखाऊंगा। और मैं भी कभी गया नहीं हूँ, आज पहली बार चल रहे हैं, तो चल के आप लोगों को भी वहाँ का पूरा नज़ारा दिखाते हैं। ब्लॉग पूरा देखना गाइस, मज़ा बहुत आने वाला है। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं veer mata jijabai bhosle udyan हुआ, इस तरीके का कुछ गेट है। और तो गेट पे पुलिस वाले खड़े हैं और ये मैं एंट्री कर लिया हूँ ऑलरेडी। अब आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ का पूरा फुल नज़ारा। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखना यार, नहीं तो मज़ा नहीं आएगा। आप लोगों को क्या क्या यहाँ पे दिखाता हूँ। और यार भीड़ बहुत है, ज़बरदस्त भीड़ है, आप देख सकते हैं इतनी भीड़ है कि पूछो ही मत। तो आप बने रहिए, मैं खुद मतलब ये सोच में हूँ कि मैं किधर से आप लोगों को पहले स्टार्ट करवाऊँ। तो यहाँ के बारे में पहले मैं समझता हूँ, उसके बाद फिर वीडियो स्टार्ट करता हूँ। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये है डायनासोर, और इस तरीके से कुछ इसका मतलब चित्र बना हुआ है। ये ओरिजिनल नहीं है, डुप्लीकेट है, लेकिन और भी चल के आप लोगों को दिखाते हैं। पहले आओ ये इसके टिकट वगैरह के बारे में कुछ जानकारी लेते हैं।
जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये मतलब आदमी लोगों का 50 रुपये का टिकट है और बच्चे लोगों के लिए 25 का है और कुटुंब 100, यानी कि 4 लोग का 100 रुपये। गाइस जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि यार लाइन बहुत ज़्यादा है और ये सामने है टिकट घर, जो कि आप देख सकते हैं ये टिकट घर है। यहाँ से टिकट हमको मिलेगा और यहाँ से पूरा लाइन लगी हुई है, यहाँ से वहाँ तक पूरा लास्ट तक। गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये अभी अंदर नहीं गया हूँ, इसके अंदर जाना पड़ता है, लेकिन अभी अंदर नहीं गया हूँ, अभी तो मैं बाहर ही हूँ। तो ये बाहर का ही सीन है, पूरा टिकट घर है यहाँ पे और पूरा लाइन लगा हुआ है। तो मैंने अपने दोस्त को बोल दिया हूँ टिकट लेने के लिए, टिकट ले लेगा। और आप लोगों को अभी यहाँ के बारे में कुछ बताता हूँ, मैं दिखाता भी हूँ।
मैं तो जा सकता हूँ, मैं नहीं जा सकता। यार साफ आ रहा है यार वीडियो।
हाँ, तो इस तरीके से सब यहाँ पे लगे हुए हैं, बने हुए हैं चित्र, जो कि हमको अंदर देखने को मिलेगा। अब इस गेट से एंट्री मिलेगी। देखिए पूरा टिकट वगैरह चेक होते हैं यहाँ पे, तो इस गेट से एंट्री मिलती है और इस गेट से हम बाहर एग्जिट करेंगे। ठीक है गाइस, जैसे कि देख रहे हैं ये हमारे भाई लाइन पे लगे हुए हैं और अभी जाएंगे टिकट ले लेंगे। ये टिकट खिड़की सामने, वहाँ से टिकट लेंगे और फिर अंदर हम लोग एंट्री करेंगे। गाइस जैसे कि आप लोगों ने देख रहे हैं, ये रहा मेरे पास टिकट, मैंने 2 टिकट ले लिया, इसी में एक में ही 2 टिकट हो गए। तो गाइस मैं फाइनली देखिए गेट के अंदर आ गया हूँ और मेरा टिकट चेक हो गया ऑलरेडी। तो अभी हम करेंगे स्टार्ट इधर से, और एंट्री करते ही मुझे कुछ इस तरीके का सीन दिख रहा है, जो कि देख रहे हैं पूरा एकदम हरियाली भाई छाई हुई है और बहुत खूबसूरत पार्क लग रहा है। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये जितने भी चित्र बने हुए हैं सब कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, A to Z चीज़ देखने को मिलेंगे। तो मैं आप लोगों को ये सब चीज़ आप दिखाऊंगा चल के और पूरा लाइव टूर करवाऊंगा इन सब से। तो गाइस जैसे कि आप ये देख सकते हैं, इसके अंदर है, इस पिंजरे के अंदर है शेर, और ये तो एक चित्र बना हुआ है, लेकिन इसके पीछे एक पिंजरा है जो कि शेर है। तो ऑलरेडी आप लोगों को चल के दिखाते हैं। तो गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, इसी के अंदर है वो शेर, इस पिंजरे के अंदर, जो कि ऐसा पिंजरा कुछ बना हुआ है।
इस तरीके का पिंजरा कुछ बना हुआ है। चलते हैं उसके ऊपर चढ़ते हैं और देखते हैं अगर दिखता है कि नहीं दिखता है। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये एक गुफा बना हुआ है इसके अंदर, और उस गुफे में शायद है शेर अंदर है, शायद निकला नहीं है बाहर। तो कुछ इस तरीके से इसका पिंजरा बना हुआ है इतने में आप देख सकते हैं, लेकिन वो शेर उसी के अंदर ही में है, वो इधर बाहर नहीं निकल रहा है। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये है एलिफेंट, हाथी, जो कि इधर इसका पिंजरा ये बना हुआ है, इतना बड़ा पिंजरा है, इस पिंजरे में रहता है। तो गाइस इधर इसका ये पानी भरा हुआ है, पानी पीने के लिए है, और इधर वो खड़ा हुआ है। गाइस ये एक दूसरा पिंजरा मिला है जो कि कुछ इस प्रकार से दिख रहा है आपको। कुछ कंगारू वंगारू ये सब कुछ बना हुआ है ये, लेकिन अंदर कुछ है कि नहीं भगवान जाने। कुछ इस तरीके से चित्र बने हुए हैं इसके अंदर, लेकिन कुछ है कि नहीं वो तो नहीं पता है। और पब्लिक गाइस, क्या पब्लिक है। इधर भालू है गाइस, जो कि आपको भालू देखने को मिलेगा। इधर आपको दिखाते हैं भालू। गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये दो दो भालू हैं, एक पेड़ पे चढ़ा हुआ है ऑलरेडी। गाइस जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये एक नीचे है और एक ऊपर चढ़ा हुआ है। ये दो भालू हैं, क्या गजब का दिख रहा है गाइस। आप देख सकते हैं ये एक नीचे भालू है और एक ये रहा पेड़ पे चढ़ा हुआ है दूसरा ये ऊपर है और नीचे एक ये रहा। ये दोनों भालू हैं गाइस। गाइस आप लोग अच्छे से देख सकते हैं ये एक उधर जा रहा है। गाइस ये रहा भालू उतर रहा है पेड़ से, देख लीजिए जैसे कैसे उतर रहा है, कितना प्यार से उतर गया, देखा।
गाइस ये अंदर एक गुफा है, गुफा टाइप में क्या बना क्या है अंदर क्या पता। गाइस जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये है टाइगर पॉइंट और ये उसका टाइगर का पिंजरा है, जो कि इतनी पब्लिक है यार देखने के लिए बेताब। ओ my God, चलो देखते हैं अंदर दिखता है कि नहीं दिखता है, क्या पता। जैसे कि गाइस देख सकते हैं आप, ये है टाइगर। तो गाइस अभी टाइगर तो इस साइड में है, 2-3 टाइगर दिख रहे हैं, लेकिन इतनी भीड़ है ना भाई, घुसने को नहीं मिल रहा है। तो अभी उधर तो नहीं हो पाया कुछ, लेकिन और कुछ यहाँ पे दिखाते हैं। इधर लेफ्ट लेते हैं और इधर कुछ दिखाते हैं। गाइस इसमें तो कुछ भी नहीं है, कुछ होएगा तो कहाँ पे हाँ किधर है? लोमड़ी है तो अभी बाहर निकलना चाहिए ना, नहीं निकलिए, आ जाओ। तो गाइस और आगे चल के कुछ दिखा देते फटाफट। और दिखाने के बाद क्या है कि मैडम का कॉल आ गया तो मुझे जाना पड़ेगा यार। इधर क्या है गाइस वो दिखाते हैं आप लोगों को, इसके अंदर में क्या है क्या नहीं वो भी देख लेते हैं इसी वक्त। हाँ गाइस मुंह बंद करके रखी है, ये क्या चीज़ है गाइस? ये जानवर बैठा हुआ है जो मैंने आपको दिखाया अभी, वो ये बैठा हुआ है रियल, लेकिन वो कुछ सुस्त बैठा हुआ है। और आगे क्या बैठा हुआ है वो दिखते हैं। इधर कौवा है क्या? कौवा, हाँ गाइस इसमें कौवा बैठा हुआ है, कौवा के आगे कुछ भी नहीं है। और इसमें देखते हैं, इसमें शायद क्या बैठा हुआ, लायन वगैरह कुछ है, क्या है क्या नहीं भगवान जाने।
गाइस अभी तो इतना ही सब कुछ दिखाया हूँ, अब और निकलते हैं बाहर और क्या मिलता है। गाइस भीड़ बहुत ज़्यादा है यार, मज़ा नहीं आ पा रहा है। संडे को नहीं आऊँगा अभी, आज के बाद अन्य किसी दिन आऊँगा, क्योंकि संडे को पब्लिक बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए मज़ा नहीं आ पाता, क्योंकि <laughs> अच्छे से हम आप लोगों को गाइड करके बता नहीं पाते ना। तो
यहाँ पे इसी के लिए है ना, पिंजरा है ना।
हाँ, ये शेर का पिंजरा है, वो जो बाघ वगैरह है ना, वो सब उन्हीं का सब पिंजरा है भाई, इतना बड़ा पिंजरा। गाइस ये सब झूला वगैरह है और कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है।
आना चाहिए सुबह।
गाइस उधर भी है कुछ, नहीं गए अभी उधर, उधर नहीं गए कुछ। और इधर झूला वगैरह है बच्चे लोगों के खेलने के लिए। और हम लोग चलेंगे इधर, दिखाएंगे आप लोगों को और क्या क्या मिलता है। और अपने को जल्दी निकलना भी है यार यहाँ से। तो गाइस मैं rani baug में जो जो कुछ भी आप लोगों को दिखाया हूँ, शायद आप लोग अच्छा लगा होगा देख के। तो फ़िलहाल पूरा तो नहीं दिखा पाया हूँ और टाइम भी नहीं है मेरे पास, क्योंकि मैं जो जॉब करता हूँ, मैडम का कॉल आ गया तो मुझे जाना पड़ेगा, इमरजेंसी है कुछ। तो फ़िलहाल अभी आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं न्यू ब्लॉग के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।